बंदीगृह से जैसे मैं बाहर आ गया, दोबारा एक वर्ष के लिए गया, फिर भी बाहर आया, तो मन में एक भावना थी कि हम इतने लोग, दो फांसी गए, तीन ने आजन्म कारावास काटा है, तो ये कांड हुआ कैसे और क्यों हो गया? prosecution ने जब न्यायालय में बताया, वो विवरण के साथ ये बोले, ये कैसे हुआ? Nathuram ने अपने निवेदन में कहा ये क्यों हो गया, किंतु लोगों को उसका दर्शन नहीं हो पाया। लोगों के सामने जाने के पहले ही जो शासन था वो सुल्तानों का था, सेक्युलर सुल्तान, ये सत्य के बड़े विरोधी थे, क्योंकि Gandhi की खोटी दुकान उन्होंने चलानी थी। तो इसलिए जो कारण दिए थे Gandhi को क्यों मारा, ये सच होने के नाते उन्होंने उस पर प्रतिबंध लगाया। Nathuram का 110 पन्नों का ये निवेदन है। अभी मान लो Nathuram का स्टैंड ये था कि ये कारण थे और इसलिए मैं गया उधर और गोली से Gandhi को मार दिया। क्षण भर मान लो, जैसे हम देखा करते हैं अधिक तौर पर कि Nathuram यदि ये पैंतरा लेता, ये स्टैंड लेता कि मेरा इससे कुछ संबंध नहीं, पुलिस ने मेरे हाथ में पिस्तौल थाम दी, दो साक्षी खड़े कर दिए और इन्होंने बोल दिया इसने मारा इसलिए वो बोल रहे हैं, मेरा कोई संबंध नहीं। और इस प्रकार का निवेदन वो Nathuram स्वयं 110 पन्ने के स्थान 220 पन्ने का देता तो भी सरकार उसको धक्का नहीं लगाती, क्योंकि वह वास्तव में झूठ था। तो ये स्टेटमेंट सच था। Gandhi के इस विषय में जो कुछ बात उसने कही है उसको कहीं भी इनकार नहीं किया जा सकता था, क्योंकि सारे लिखित ग्रंथों में से है, उन्हीं के शब्दों में से है, उनके शब्द स्वयं है, लोग भी उस समय जीवमान थे। तो ऐसी स्थिति में सरकार को ये पचना बहुत कठिन था। इसलिए उनके पास शक्ति थी, औरंगजेब की शक्ति थी, जहाँ हिंदुत्व का कुछ पक्ष देखे उसको दबाना, ये उनकी नीति थी। इसलिए वो पुस्तक को दबा दिया उन्होंने। तो मेरा एक विचार था, लोगों के सामने ये आना चाहिए, लोग स्वयं उस पर निर्णय करें वो ठीक था या अयोग्य था, वो लोगों की इच्छा, किंतु वस्तुस्थिति तो लोगों के सामने जाए। और ये प्रयास मैंने करना है, इस भावना से जैसे मैं छूट गया, मैंने प्रकरण के पीछे प्रकरण लिखना प्रारंभ किया। सौभाग्यवश एक सज्जन ग वा बेहरे नाम के ऐसे मिले कि जिन्होंने अपनी मासिक पत्रिका में इसको प्रारंभ से मैंने धारावाहिक के रूप में मुद्रित करने का खाली आश्वासन ही क्या दिया, उसने अभियान चलाया वो।
और वो प्रकरण के पीछे प्रकरण मुद्रित करते गए। डेढ़ बरस ये उपक्रम चला, कोई अठारह लेख प्रकाशित हुए और फिर पुस्तक रूप में ये Gandhi हत्या आणि मी, ये पहली बार पुस्तक लोगों के सामने। भाषा की दृष्टि से, मराठी की, ये भाषा की दृष्टि से भी पुस्तक लोगों में बहुत ही लोकप्रिय हो गई। और सरकार ने कहा, भाई इसमें सच बातें लिखी है, रोको इसको। तो अभी मुझे तो बंदी गृह में डाल नहीं सकते थे, पुस्तक लिखी इसलिए। तो क्या करना, पुस्तक पर प्रतिबंध लगा दिया। मैं गया न्यायालय में, डेढ़ बरस न्यायालय ने छानबीन की और अंत में निर्णय दिया उन्होंने कि इस पुस्तक में ऐसी कोई बात नहीं है कि जो आक्षेपार्ह हो। उन्होंने कोई बावन टुकड़े ऐसे निकाले थे पुस्तक में से कि जो आपत्तिजनक है उनकी दृष्टि से। तो एक एक टुकड़ा लेकर न्यायालय ने उसकी ऐसी छानबीन की है और कहा है कि शासन का जो कहना है एकदम विपरीत है, वस्तुस्थिति को पकड़ के नहीं है। और वो न्यायाधीश थे बाद में जो सर्वोच्च न्यायालय के मुख्य हो गए, वो चंद्रचूड़, उन्होंने लेखापित किया और इसका मैंने अंश अंत में दिया है। तो जैसे ही पुस्तक बंधमुक्त हो गई, एक के पीछे एक के पीछे इसके संस्करण चलते गए। इस समय जैसे मैंने कहा, ये मराठी का बारहवां संस्करण है और हिंदी का तीस और पैंतीसवां संस्करण, माने चलता रहता है प्रवाह। तो मेरी इच्छा ये थी कि ये लोगों के सामने आ जाए। तो ये दो पुस्तकें, फिर उसके बाद Nathuram का स्टेटमेंट, तो मराठी में उसको नाम दिया है पंचावन कोटींचे बळी। इसका अर्थ ये होता है कि पचपन करोड़ के लिए जो बलि चढ़े वो उसमें विषय है। क्या है, पाकिस्तान के पास गोला बारूद समाप्त हुआ था, उनको पैसे चाहिए थे। गोला बारूद कोई उधार नहीं देता और लोग किसी को भी मने दूसरे देश जो है उनमें ये रस नहीं रहता है कि कौन इसका प्रयोग करे, जो उनको ग्राहक मिले वो बड़ा। तो पाकिस्तान के पास पैसा नहीं था और गोला बारूद तो समाप्त हुआ था। यहाँ कश्मीर पर आक्रमण उन्होंने तेज़ करना था, इसके लिए उन्होंने पचपन करोड़ रुपया का हट ले लिया कि भाई हमारे पचपन करोड़ रुपया देने चाहिए। हमारे ढाई सौ करोड़ रुपया उनसे आने थे। तो अभी ये ब्रिटिशों का जो था, तो वल्लभ भाई एक ऐसा कठोर व्यक्ति था कि जिसने कहा पाकिस्तान की सेना जो है कश्मीर से उसको पीछे ले लो और चर्चा के लिए आ जाओ। वो हम कोई बंधे हुए नहीं है कि इसी समय के अंदर हो, तो अपनी सेना तो ये किया। Gandhi को बड़ा क्रोध आया कि अपनी सरकार के और ये औद्धत्य कर रही है मेरे बच्चे के सामने। तो इसलिए उन्होंने क्या किया कि मैं मर जाऊंगा, पचपन करोड़ रुपए मेरे बच्चे को दे दो। तो जैसे ही उनके शब्द आ गए मैं मर जाऊंगा, जिन्होंने बाद में वो षड्यंत्र पूरा किया, उनके मुख से शब्द निकले, मैं मर जाऊंगा नहीं, अभी हम मारेंगे। क्यों? प्राणांतिक कुपोषण जिसको बोलते हैं, आमरण अनशन जिसको बोलते हैं, वो कोई भी मनुष्य आयुष्य में एक बार ही कर सकता है। इनके तो छप्पन हो चुके थे। तो इसलिए प्राणांतिक कुपोषण करना है तो प्राण जाए ना जाए, हम अभी प्राण लेंगे। तो इतनी ये तक वो स्टेटमेंट उन्होंने Nathuram ने जो बाद में दे दिया था, वो भी सरकार ने जब्त कर रखा था, तो वो मैंने प्रकाशित किया। पंचावन कोटिन से बड़ी का अर्थ ऐसा था, Gandhi जी ने अनशन किया, सरकार ने पचपन करोड़ रुपया दिलाया। तेरह बरस तेरह मास उसके पश्चात लड़ाई चलती रही। इसके बाद जो जो हमारे सैनिक मारे गए, Gandhi ने मरवाए। क्यों? अपने बच्चे को पचपन करोड़ रुपया दिया, गोला बारूद उनको मिल गया, और जो लड़ाई चलती रही तो ये पचपन करोड़ के पीछे जो बलि चढ़े, ऐसा उसमें ये नाम मैंने दिया है पचपन करोड़। तो इसके भी हिंदी गांधीवध क्यों हो गया है, Gandhi Vadh Aur Main हो गया है, अंग्रेजी हो गया है। तो ये सारा मेरी एक इच्छा थी। बाद में हिंदू महासभा से मैंने काम करना था, तो मुझे वहाँ के जो उस समय के अध्यक्ष थे वो तो जानते थे मुझे, उन्होंने बुलाया कि भाई तुम यहाँ कार्यालय मंत्री के रूप में काम करो। तो हमने फिर सोचा घर का क्या करे कैसा करे, तो सिंधु जी और मैं दोनों फिर दस वर्ष लगभग हिंदू महासभा के कार्यालय में रहकर वहाँ कार्यालय मंत्री से लेकर उपाध्यक्ष पर्यंत के सभी पदों पर वहाँ काम किया। उसके बाद फिर मैं आ गया, फिर पुस्तकों का काम दोबारा देखना प्रारंभ किया, किंतु मुख्य मुझे शोध कार्य में बड़ी रुचि थी और आज सात आठ वर्ष मैं इस शोध कार्य में लगा हूँ।